ओम शांति। 26 नवंबर, आज बाबा की मुरली विशेष रूप से एक बात पर चली है, तुम्हें अपने कैरेक्टर सुधारने हैं, इसलिए याद की यात्रा में मस्त रहो, यानी योग युक्त रहो। इससे तुम सदा के लिए सौभाग्यशाली बन जाओगे। तो बाबा याद दिला रहे हैं, सतयुग में तुम्हारे कैरेक्टर दैवी कैरेक्टर थे, लक्ष्मी नारायण का राज था, तुम सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी थे, प्रकृति भी सतो प्रधान थी, इसलिए तुम्हारे शरीर निरोगी थे, नेचुरल ब्यूटीफुल थे और किसी चीज की वहां जरूरत नहीं रहती थी। तुम संपूर्ण पावन थे। रावण ने कैरेक्टर बिगाड़ दिए, अब सब रोगी बन गए हैं। ये रोगियों की दुनिया है। सतयुग निरोगी दुनिया, रोग का नाम निशान नहीं, और अब है ये सब रोगी दुनिया। अब बाबा तुमको योग सिखा रहे हैं कि इस योग से तुम सदा के लिए सौभाग्यशाली बन जाओगे। बाबा ने कहा, रोने की जरूरत नहीं, जिन रोया तिन खोया। बाबा उदाहरण दे रहे हैं, पति मर जाता है किसी का तो पत्नी कितनी दुखी होती है, रोती ही रहती है। सतयुग में ये सब नहीं होगा। लेकिन तुम्हारी स्थिति की जो परख है एक चीज से होती है। सभी अपनी स्थिति को परखेंगे आज कि जब बीमारी आ जाए तो तुम परेशान न हो, रो नहीं, तुम्हारा चेहरा खुशनुमा रहे, तुम सबको बाबा की याद दिलाते रहो। भले ही तकलीफ होती है तो मुख से निकलता तो है हूँ हूँ, जो भी जिसको जो भी कहते हैं अपनी अपनी भाषा में, लेकिन तुम्हें दुखी नहीं होना, रोना नहीं है, तो उससे भी तुम्हारी बहुत सेवा होगी। उसी को याद कराते हुए बाबा कह रहे हैं, अब ये रोगों की दुनिया समाप्त होने जा रही है, ये समाप्त हो जाएगी और लक्ष्मी नारायण की बहुत सुंदर दुनिया, सुखों से भरपूर दुनिया आ जाएगी। तुम उसके लिए याद की यात्रा में रहो। तुमने चौरासी जन्म लिए हैं, मनुष्यों को ये पता नहीं है। लख चौरासी कह देते हैं, लख का अर्थ वास्तव में होता है देखना। तो चौरासी जन्मों का ज्ञान बाबा हमें देते हैं, दिखाते हैं, देखो तुमने ये ये चौरासी जन्म लिए, मैं इसके तन में आया, ब्रह्मा के तन में, इसको भी याद दिलाया, तुम अपने जन्मों को नहीं जानते, मैं जानता हूँ।
अब तुम चौरासी का पार्ट पूरा कर चुके हो, अब अंत में आ गए हो। मैं तुम्हें ले जाने के लिए आ गया हूँ। अब तुम कौड़ियों के पीछे अपना समय नष्ट न करो। बहुत याद में रहेंगे, बहुत पढ़ाई पे ध्यान देंगे तो तुम विजय माला में आ जाओगे, सदा खुश नुमा रहेंगे। ज्ञान को रतन कहा जाता है और योग को रतन नहीं कहा जाता, लेकिन सब्जेक्ट बड़ा है योग का। बाबा विशेष कह रहे लौकिक में भी जो कठिन सब्जेक्ट होता है उसमें नंबर भी फुल मिल जाते हैं। तुम्हारा योग का सब्जेक्ट है, जो इसमें आगे रहेंगे उनके नंबर फुल हो जाएंगे। ये दादा भी कहते हैं हम भी अपना टाइम वेस्ट करते थे कौड़ियों के पीछे धन कमाने की। तो बाबा कह रहे कौड़ियों के पीछे अपना टाइम वेस्ट न करो, तुम्हें तो अथाह धन संपदा मिल रही है। तो शिव बाबा ने, बाबा कह रहे मुझे साक्षात्कार कराया, मैंने सब छोड़ दिया। कहा ये धन दौलत किस काम की, लेकिन उसको फेंकेंगे तो नहीं, तो यज्ञ रचा। फिर मुझे देखकर बहुतों ने अपना सफल किया। और बाबा कह रहे हैं आगे चलकर तुम्हारे पास बहुत साहूकार लोग भी आएंगे तुम्हें मदद करने के लिए। तो बाबा याद की यात्रा पे ध्यान दिला रहे हैं, अच्छी मेहनत करो, उच्च पद पाना है। तुम्हें विश्व की राजाई मिल रही है। मैं विश्व का मालिक नहीं बनता, तुम्हें बनाता हूँ। अगर तुम मेहनत नहीं करेंगे, सजाएं तुम्हें खानी पड़ी तो तुम्हारा पद कम हो जाएगा और साक्षात्कार कराएंगे बाबा। बिना साक्षात्कार के किसी को सजा नहीं मिलती है। देखो तुमने ये ये पाप किए, दिखाएंगे, इसलिए ये उसकी सजाएं हैं। तुमने पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया, इसलिए तुम्हारा ये बहुत कम पद है। जैसे जैसे तुम समीप जाओगे सतयुग के, तुम्हें साक्षात्कार होते रहेंगे। जैसे कोई बाहर से आता है, घर के समीप आता है तो बहुत सारी चीज़ें दिखने लगती है ना, पेड़ पौधे, मकान, हाँ भाई अब अपना गांव आ रहा है। तुम्हें भी जैसे जैसे सतयुग नज़दीक आएगा बहुत साक्षात्कार होते रहेंगे। बाबा तुम्हें साक्षात्कारों से बहलाते रहेंगे, भिन्न भिन्न तरह के साक्षात्कार होंगे। बस तुम्हें श्रेष्ठ पुरुषार्थ करते चलना है। तो अपने कैरेक्टर्स को सुधारते चलो, अपने को देखते चलो। हम कोई विकर्म तो नहीं करते, हमारे कैरेक्टर बिल्कुल अच्छे हैं, हम पवित्र बनते हैं, ऐसा तो नहीं माया हमको हरा रही है। अपनी चेक चेकिंग करो, हमने सभी गुण धारण किए हैं क्योंकि हमें देवता बनना है। तुम्हारे पास अब संपूर्ण नॉलेज है।
अगर तुम इस नॉलेज का चिंतन करते रहो, ये बाबा रोज हमें सिखाते हैं कैसे हम सोलह कला संपूर्ण थे, संपूर्ण निर्विकारी थे, धीरे धीरे हमारी कलाएं कैसे कम हुई और हम उतरते उतरते अब नौ कला की स्थिति में आ गए हैं। अब बाबा फिर से तुम्हें सोलह कला संपूर्ण बना रहे हैं। तो जब तुम सोलह कला संपूर्ण बनोगे तो तुम्हारे लिए दुनिया भी सोलह कला संपूर्ण चाहिए। तो तुम्हारे लिए स्वर्ग की रचना कर रहे हैं। इस चिंतन में रहो, अपने पूरे जन्मों को देखो, मैं आत्मा कैसे कैसे ऊपर से नीचे आई हूँ। तो तुम बहुत खुशनुमा रहेंगे, तुम्हारा चेहरा चमकता रहेगा और फिर तुम्हें कलयुगी दुनिया की जैसे परवाह नहीं रहेगी, उसका कोई भी आकर्षण तुम्हें अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकेगा। तो आज बाबा हम सभी को ये बहुत अच्छी शिक्षा दे रहे हैं। वरदान बहुत गुह्य रहस्य भरा हुआ है। वाइसलेसनेस की शक्ति द्वारा, यानी निर्विकारी स्थिति की शक्ति द्वारा तीनों लोकों की सैर कर सकते हो। बहुत ही सुंदर बात है। बहुत अधिक पवित्रता होगी तो तीनों लोकों की सैर आराम से कर सकेंगे। सूक्ष्म वतन की रौनक यहाँ बैठे ही अनुभव कर सकेंगे। इससे बुद्धि रिफाइन हो जाती है, बुद्धि की लाइन क्लियर हो जाती है। तो तुम्हें अपने को संपूर्ण वाइसलेस अर्थात निर्विकारी बनाना है तो सर्व संबंधों के सार की याद में तुम तीनों लोकों के अच्छे अनुभव कर सकोगे। ये सर्व संबंधों के सार की याद बहुत ही सूक्ष्म चीज है। स्लोगन है, व्यक्ति, धन, वैभव, इन सब से बुद्धि लगाना माना जो कंपेनियन बाप है उसको तलाक दे देना, यानी बुद्धि हट जाना। तो आज हम सारा दिन बाबा को सर्व संबंधों से याद करेंगे। तुम ही मेरे माता पिता, बंधु, सखा, बाप, टीचर, सदगुरु, प्रियतम, सब कुछ हो। तो इसके सार की याद का अर्थ होता है जो भगवान है, जो मेरा सर्व संबंधी है, वो मेरा है। इसका अभ्यास करेंगे। दिन में कम से कम पांच बार इस चिंतन को लाएंगे और उसके संबंधों के नशे में स्थित होंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.